आज हम एक्सरसाइज 2.1 का कुस्सान नंबर 7 करेंगा, तो फर्स्ट कुस्सान है, इफ a equal to this, b equal to this, then what are a cross b, b cross a, a cross a, b cross b, and a cross b, intersection b cross है, तो हम पहले a cross b नहीं कामते है, a cross b क्या है, 1, 2, 1, 4, 2, 2, 2, 4, 3, 2, 3, 4, यह आगा, फिर, b cross a, b cross के एक आगा, ऐसे, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 4, 1, 4, 2, 4, 3, यह आगया, b cross है, अब a cross a कैसे देखिए, a, यह है, 1, 2, 3, a को फिर से लिख लिए, 1, 2, 3, अब निकाले, 1, 1, 1, 2, 1, 3, इसी तरह से 2, 1, 2, 2, 2, 3, फिर 3, 1, 3, 2, 3, 3, अब निकाले, b cross b, तो b क्या है, देखिए, यहां लिख लिखे, यहां लिखे, b है, 2, 4, और फिर से लिखेगा, b को तो 2, 4, अब किजिए, 2, 2, 2, 4, 4, 2, 4, 4, 4, ठीक है, यह हो गया, अब a cross b, intersection b cross a, क्या आएगा, a cross b, intersection b cross a में common क्या है, यह तो common नहीं है, यह भी नहीं है, यहां देखिए, 2, 2 common है, तो 2, 2 आ जाएगा, और कुछ common है, और कुछ भी common नहीं, तो बस यह आ जाएगा, क्या हो जाएगा, बस यह आ जाएगा, तो हमारा, कुछान नमर 7, कम्प्लीट हो गया, अब नेक्स, जो नेक्स है, वो है कुछान नमर 8, इफ, a and b, are two sets, having, three elements, in common, if number of elements in a is 5, number of elements in b is 4, and find number of elements in a cross b and number of elements in a cross b intersection b cross a, ठीक तो देख, number of elements in a क्या है, 5, number of elements in b क्या है, 4, number of elements in a intersection b, मतलब, common, common मतलब intersex है, यह कितने, 3 है, ठीक, ऐसा है, आपको क्या निकालना, number of elements in a cross b कैसे निकालते है, number of elements in a into number of elements in b, तो 5 into 4, 20, ठीक, यह निकाल लगे, अब यह देखिए, a cross b, intersection b cross a, ठीक, आपको इसका निकालना, देखिए, अगर आपको, अगर ऐसा लिखा हुआ है, a cross b, intersection b cross a, मैं यह next exercise में discuss करने वाला हूँ, लेकिन, आभी फिर भी जान लेजिए, देखिए, अगर ऐसा रहे, a cross b, intersection c cross d, intersection c cross d, तो आप ऐसे लिख सकते है, a intersection c cross, a intersection c cross, b intersection d, ऐसा लिख सकते है, मतलब क्या करना है, एक बार इसके साथ, cross b, बीच में और यह इदार साइट, ऐसा कर सकते है, तो देखिए, यहां क्या है, a cross b, intersection b, cross a, तो यहां पर क्या होगा, a intersection b, cross b, intersection a, ऐसा लिख सकते हैं, तो यहां पर लिखिए, अगर इसके साथ, अगर number of elements हैं, तो element भी लगा दिए, अगर, आप ऐसा किये, अगर और दो तरीके हैं, नहीं, नहीं, अच्छा, देखिए, अभी तक आप क्या कर रहे थे, अगर number of elements, अगर आपको बोलता था, a cross b, निकाले, तो आप कैसे निकालता था, number of elements in a, into number of elements in b, तो इसको अगर हम ऐसा लिखते हैं, a intersection b, cross b intersection a, देखिए, इसको पढ़िए, देखिए, यह a है, यह b है, क्या हो रहा है, number of elements in a, cross number of elements in b, इसको आप कुछ भी मत कीजिए, आप एक्जामपल लेजिए, आपको clear हो जाएगा, नेक्स्ट कोर्षन है, कोर्षन नमबर 9, हाँ, कोर्षन नमबर 9, कोर्षन नमबर 9, क्या बोल रहा, किकृशन, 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 कोर्षन, बोल रहा है, एक बोल, आपको Pap लेणिकृशन, अ a common if and only if the sets a and b have an element common in तो बोल क्या रहा है कि इस इस दो sets में इसमें element common होगा तब ही common होगा जबकि a और b में क्या हो element common हो और दूसरी तरह से यह क्या बोल रहा है कि इसमें common है तो इसमें होगा बात को समझें अगर कोई element a x b और b x a में common है तो उसके लिए क्या होना जरूरी है कि a और b में common होना जरूरी है उसी तरह से हमको एक बार क्या लेंगे कि यह हमारा given होगा और यह हमको प्रूब करना दूसरी बार में हम लेंगे कि अगर A और B में element common है तो हम प्रूब कीजिए कि A x B और B x A में elements common होंगे और फिर हमको यह प्रूब करना होगा दूसरा case में कि अगर A x B and B x A में element common है तो A और B में elements क्या होंगे? common होंगे तो हम पहला case मान लेते हैं कि इसमें common है और हम प्रूब कर रहे हैं कि यह इसमें भी क्या होंगे? common होंगे तो हम पहले given लेके चल रहे हैं कि given A x B and B x A have an element common have a common element ठेक? तो हमको क्या प्रूब करना होगा? तो हमको यह प्रूब करना होगा to prove कि A and B have a common element हम यह लेके चलेंगे और अगर यह प्रूब कर देते हैं तो हमारा प्रूब हो जाए हैं तो हम क्या करेंगे? लेट करेंगे लेट A, B, B in any arbitrary elements let A and B be any arbitrary elements arbitrary element of A intersection B intersection B x A then हम बोलेंगे कि A, B जो है belongs to A x B and B A, B belongs to B x A देखिए अगर A, A intersection B में है अगर A, A intersection B में है इसका मतलब A, A में B होगा and A कहां होगा? A, B में भी होगा तो उसी तरह से अगर A, B कोई arbitrary elements है इन दोनों का common मतलब यह वला इसमें भी होगा और यह वला इसमें भी होगा तो उसी तरह से क्या हो सकता है? कि अगर A देखिए यहां पर जो भी elements आते हैं A x B में, वो क्या होते है? कि A, A में होते है and B, B में होता है ठेख? तो यहां पर हम यह लिख रहे है कि A belongs to A and B जो है वहाँ B में belong करता है and यहां जो होगा A belongs to B and B belongs to A देखो यह वाला element इससे belong करता है और यह वाला element इससे belong करता है cross में जैसे ऐसे देखिए कि देखिए 1 मान लेज़े कि 1 और 2 कोई element है set में और यह 2 और 3 है अगर इसका निकाल ले cross पर लेगा तो 1, 2 आएगा 1, 3 आएगा 2, 2 आएगा और 2, 3 आएगा तो देखिए यह अगर कोई set A है और यह कोई set B है तो यह वाले element जो भी होंगे अगर हम A cross B निकाले हैं तो यह वाले elements A से belong करेंगे यह जितने भी elements होंगे first वाले वो कहां होंगे? A में होंगे और second वाले जो भी होंगे वो कहां होंगे? B में होंगे तो उसी तरह से यह first set में A होगा और second set में B होगा तो हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं देखिए, सब के बीच में and है तो हम इसको ऐसा भी अलग-अलग करके लिख सकते हैं और A बिलॉंगज भी अइसा करके लिख सकते हैं Other and कर दें अहां तो इसको आठ में लिख सम-व इंड भी बिलॉंग्स भी और B बिलॉंग्स भी अइसा लिख सकते हैं मतलब A बिलॉंगस कर भी and B देखिए A belongs to A intersection B और B belongs to A intersection B देखिए B intersection A भी लिखेंगे लेकिन B intersection same as A intersection B तो हम A intersection B कर देगे और देखिए दोनों के बीच में end है तो देखिए A intersection A में है और B B intersection A में है मतलब की common elements है देखिए हम कहां लिए थे elements इसमें लिए थे और हम बोल दिये की elements किसमें है इन दोनों का intersection intersection मतलब क्या देख रहे है common देख रहे है तो हमारा first part प्रूब हो गया अब हम क्या बोल रहे है कि एकदम same ले रहे है कि given हम मान के चल रहे है कि a and b have an element common और हमको prove करना है कि a cross b and b cross a have an element common have an common element तो आपको कुछ नहीं करना है आपको same करना है कि let किजिए let a and b are two arbitrary arbitrary element of a intersection b कुछ नहीं करना आपको लिखना a intersection b and b belongs to a intersection b मान लेते हैं कि a और b दो element ऐसे है जो की common है कि आपको इसे शालू करना है पीछे से अब चलिए a intersection a intersection के जगा and लगाते हैं तो लगा दिए और इसको लिख दिए b intersection a and b intersection b ठेक कुछ नहीं कि दिए अब क्या कि दिए a वाले जो sets है उसके साथ लिखिए मतला क्या लिखिए a belongs to a and b वाला लाया b belongs to b and ये क्या हो जाएगा ये है ना a belongs to b and b belongs to a ऐसा कर लिए तो ये क्या बनेगा ये बनेगा कि a b belongs to a cross b and देखे a b belongs to b cross a definition होती है ना अगर a b a cross b में है तो a a में होगा और b b में होगा ये definition थी देखे न a cross b का definition क्या था कि अगर a b a cross b में है such that कि a belongs to a and b belongs to b है तो हम यहाँ definition ही तो लगा है देखे कुछ नहीं किया है और देखे and intersection तो ले लिए intersection intersection b cross तो हमने प्रूट कर दिया देखे एक दो elements लिए common था और हम यह बता दिया कि वह element इसमें भी common है ठीक अब है question number 10 let a a and b be the two sets such that number of elements in a is 3 number of elements in b is 2 if x y this in a cross b find a and b where x y z are distinct कुछ नहीं कि अगर आपको definition अच्छा से पता है आपको कहीं दिखा नहीं हो आपका definition क्या था a cross b अब ही हमने बता है कि a b such that कि a belongs to a and b belongs to b तो a cross b में क्या है a cross b में आपके 3 elements x x1 y2 z1 यह a cross b में तो यह वाले जो elements होंगे न यह वाले मतलब x, y, z यह सब belongs करेंगे कहां से a से तो a से आपका क्या हो जाएगा x, y, z और यह वाले जो elements होंगे न यह कहां पे होंगे b में होंगे देखिए one one belongs to b and two belongs to b अब एक दो चीज से है तो उसको एक ही बार लिखेंगे मतलब repeat नहीं करेंगे तो यह हो गया a और b आप एक्जामपल से भी समाज सकते हैं जैसे मान लेजें कि a है one two और b है a b ठीक मान लेता हैं आप a cross b निकालिए देखिए देखिए one a one b two a two b जब a cross a निकाले तो देखिए यह वाला element जो है यह a set से है देखिए one a set में है one a set में है two a set में है यही वाला element b set में नहीं है b set में क्या है second वाला element है a देखिए यह b में है तो इस हम सेम काम यहां पी किए इसको set a में रखे इसको set b में रख दीए हो गया काम खतम अब नेक्स्ट है कुसर नमर 11 अब नेक्स्ट है अब नेक्स्ट है अब नेक्स्ट है a बी बिलोंग्स टू अ b भी a में है a भी a में है a बिलोंग्स टू ए b बिलोंग्स टू ए और यह है कि a डिवाइड करना चाहिए b को तो आप बनाएं वबं क्या वइन Looks डिवाइड करेंगा वअन को जैसे a डिवाइड बमातले ऐसा तों क्या अजसे समvity में ने आ हला तो ऐसे लिखते है ईसको ऐसे भी लिख सकते b तो अगर यह हमको ऩेटीजर बिलता है तो हम बोलेंगे कि हाँ ए जो है वो B को डिवाइड कर रहा अगर B by A हमको कोई integer मिलता है तो हम ये बोल सकते हैं कि A जो है वो B को डिवाइड कर रहा तो 1 और 1 को डिवाइड करेंगे 1 हमको क्या मिलेगा? integer मिलेगा तो पहला elements क्या आगिए? 1, 1 देखे फिर इसी तरह से 1, 2 ये 0.5 integer मतलब point में नहीं होना चाहिए तो ये integer मतलब 1, 2 को डिवाइड नहीं कर रहा 2, 1 को डिवाइड तो नहीं कर रहा इसी तरह से ये भी नहीं करेंगा 1, 3 भी नहीं, 1 अपन 4 भी नहीं ये आपको 0.33 मिलेगा ये आपको 0.25 मिलेगा इसी तरह से आप क्या 2, 1 मतलब 1 डिवाइड तो बिल्कुल 2, तो ये आजाएगा 1, 2 फिर जो 2 डिवाइड तो बिल्कुल integer मिला, तो 2, 2 क्या 2 को 3 डिवाइड कर सकता है? नहीं कर सकता क्या 2 को 4 डिवाइड कर सकता है? नहीं कर सकता देखे, ये कटे का 1 बाइ 2 आएगा लेकिन ये आया क्या? ओवरॉल 0.5 एक integer नहीं आया तो इसलिए डिवाइड नहीं कर सकता फिर अब चेक किज़े 3 के लिए 3 को 1 डिवाइड कर सकता है बिल्कुल 3 तो आपका एक element 1 3 बना फिर 3 2 नहीं 1.5 integer तो नहीं आया 3 3 1 हाँ तो 3 3 हो जाएगा आप समझ रहे ना मैं कैसे लिख रहा हूँ? देखे, ये A है इसलिए मैं इसको पहले लिख रहा हूँ देखे, A को पहले लिखना है क्योंकि देखे, यह ये वला है A और ये B है, देखे, ये B है, ये A है तो हमने क्या लिखा? और डिवाइट कर रहा है तो A को यहां लिखा और B को यहां लिखा बस यहीं करना है 4 3 ये भी डिवाइट नहीं करेगा ये पॉइंट में सम्थिंग आएगा अब 4 के लिए चेके तो तो क्या 4 डिवाइट 1 डिवाइट 4 तो बिल्कुल हाँ 4 इंटीजर मिला ओओ 1 4 फिर 4 को 2 डिवाइट करेगा बिल्कुल करेगा 2 तो 2 4 4 को 3 डिवाइट करेगा नहीं करेगा ये 1 पॉइंट सम्थिंग आएगा क्या 4 को 4 डिवाट करेगा बिल्कुल करेगा तो यह 4 4 हो जाए तो यह हमारा क्या हो गया relation R हो गया क्या हो गया relation R हो गया next आपको question number 12 है आपको इसमें A cross A cross A निकाना तो निकालीए कुछ निकाना बस देखिए आप पहले A cross A निकालीए तो कैसे निकालीएगा minus 1 1 cross minus 1 1 अब multiply कर लिजे minus 1 minus 1 minus 1 minus 1 1 minus 1 1 minus 1 1 बस हो यह जिम्पली यही करना था अब इसको आपको फिर A cross A निकाना तो कुछ मत किजे एक बार और multiply कर लिजे minus 1 minus 1 minus 1 1 minus 1 1 minus 1 1 1 1 1 इंट इस minus 1 multiply किजे minus 1 minus 1 minus 1 फिर यह minus 1 minus 1 1 फिर यह minus 1 1 minus 1 फिर यह minus 1 1 1 फिर यह 1 minus 1 minus 1 फिर यह 1 minus 1 1 फिर यह 1 1 1 1 1 minus 1 फिर 1 1 1 देखिए तोटल केतने मिलना चाहिए चाहिए एट मिलने चाहिए एक दो तीन चाहर पांच छे साथ आठ ठीक है यह हो गया next question is question number 13 state whether each of the following statements are true or false if the statement is false rewrite the correctly ठीक है तो हम first statement को देखने first statement में क्या है if p is equal to this and q equal to this तो हमको p cross q निकालना है क्या निकालना है p cross q तो निकाली रहे देखिए p cross q क्यों निकाली क्या आएगा m n m n n n m यह क्या आगिया p cross क्यों यह क्या इसके बराबर है देखिए इसमें m m तो है नहीं n n तो है नहीं तो यह statement तो false हो जाएगा और correct statement क्या हो जाएगा इसके जगह यह replace कर दीजिएगा आपका statement correct हो जाएगा नेक्स्ट पार्ट है कुसर नमर थर्टीन का सेकेंड पार्ट यह अइसके तो आपका आपके आपका सब्सक्राइब था संगई वह खाली सेट नहीं है और एक रोस बी जो है कि वह नहींपंग सेट्थ है और एक और वाई गा huge माज़ा अगर एक्स को एक्रोस बी निकालते हैं अगर उसमें ओर जिसे हम अगर एक्रोस बीका डेफिने सन बोले तो क्या बोलते हैं कि यह बी उसका ओर पिर होता है ऐसा होता है कि एन जो है वह होता है यह वाणसू में होता है और यह वाला बी में होता है मतलब कि first element जो है वो first set से होता और second element जो होता वो second set से हो ठेक तो एक रोध भी हो गया और इसमें xy order पे रहा है इसमें xy order पे रहा है अचा पहले समझते तो x कहां होना चाहिए एक्स ए में होना चाहिए एंड एक्स का और y का होना चाहिए yb में होना चाहिए एदम सेम एज यहां से लिखें यहां पे a भी था यहां पे xy है तो देखिए a के जगा x आया और b के जगा y आ गया बस यहीं किये लेकिन यहां पे क्या बोला है इसा तो नहीं होता तो यह गलत हो जागा तो यह स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा उसके जगा ट्रू स्टेटमेंट क्या है यह वाला ट्रू स्टेटमेंट है यह हो गया देखो अगर if a is this and b is this देन आपको बोला है कि a क्रॉस बी इंटरसेक्शन फाई निकाली है अच्छा बी क्या है बी 3 4 है ना है 3 4 और फाई तो भाई इंपर्टी है कुछ नहीं अब कुछ और कुछ नहीं मैंसे क्या कॉमन होगा कुछ नहीं कॉमन होगा ना तो हमको क्या मिलेगा फाई मिल जाएगा ना जैसे मालेज़े में वन टू और इसमें कुछ नहीं है कुछ है यह नहीं है आपको तो एक रॉस भी में क्या होना परते हैं और पेर बनाने होते हैं क्या बनाने होते हैं और पेर बनाने होते हैं तो ऐसे भी आप देखिए और तो बनेगा नहीं तो order pair नहीं बनेगा तो a cross b में कैसे elements आएंगे 5 elements आएंगे ना मतलब a cross b में नहीं मतलब a intersection 5 में तो 5 elements आजाएंगे तो यह statement तो true हो गया true statement है next question number 14 if a equal to 12 from from the set a cross a cross a आपको यह find करना है find the set a cross a यहां पर find होना चाहिए था ऐसे question में तो from ही दे रहा है चलिए कूछ लिए इसको find कर दीजिये find कर दीजिये पहले आप क्या कीजिए इसको निकालने के लिए a cross a निकाल लिए क्या आएगा 1 1 1 1 1 2 2 1 2 2 2 2 यह आजाएगा फिर a cross a cross a निकाल लिए इस सेट को यहां लिकिए 1 1 इसके लिए यह लिकिरा रहा है 1, 2 2, 1 2, 2 Cross 1, 2 ठे अब लिखे 1 1, 1, 1 फिर इसके साथ 1, 1, 2 फिर इसके साथ 1, 2, 1 1, 2, 2 फिर ये वाला 2, 1, 1 फिर ये वाला 2, 1, 2 फिर ये वाला 2, 2, 1 फिर ये वाला 2, 2, 2 देखे ये हो गया कुस्टर नमबर 14 भी कम्लेट हो अब next है कुस्टर नमबर 15 इफ ए इक्वल तो देस और बे एक्वल तो देस रिप्रसेंट देस फॉल्विंग सेट्स ग्राफिकली आपको ग्राफिकली बताना मतलब आपको क्या कहना है यहाप एक ग्राफ बनाना है जैसे बच्पन क्लासों में किया करते थे तो पहले आप एक्वल भी निकाल लेगे फर्स्ट पार्ट में आपको एक्रोस भी निकालना है तो आपके पास ए दे रखा है वन टू फोर और बी दे दिया वन टू थरी निकाली एक्रोस भी क्या है वन वन टू वन थरी टू वन टू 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 तू थरी फोर वन फोर टू फोर थरी यह आगे अच्छा, आप क्या कीजिए, आप क्या कीजिए, ग्राफ बनाईए, जैसे ऐसे बनाते थे, तेन क्लास बनाते थे, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, and 4, बस इतने लिखे, इदर लिखे, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 1, माइनस 2, अच्छा, 1 पे क्या है, 1, ये वाला पॉइंट आजाएगा, 1 पे 1, 1 पे 2, 1 पे 2 ये वाला पॉइंट आएगा, 1 पे 3 देखे, ये वाला पॉइंट आएगा, फिर 2 पे 1, ये वाला टूपे टू यह कॉस्त पे टूपे यहवले पॉंत कि हुप फिर फॉर पर वन यह बना रहा पोँच पर फटू यह कॉपार थी यह बना अब सभी को स्वाइन कर दिए कि भी कुछ ऐसा बन गया कै जिलिग है कुछ ऐसा बन गया तो बस आपको ऐसा ही करना है अब इसके बाद बी क्रॉस ए निकाल दीजिए बी क्रॉस ए निकाल लिए बी क्या है बे वन टू थ्रे है और ए आपका वन टू फोर है आपको बी क्रॉस ए निकाल लिए तो क्या किजिए वन वन टू वन फोर वन चॉड़ी टू वन टू टू फोर यह आँ गया अब आप इसको क्या किजिए प्लॉट कर दीजिए ग्राफ पे प्लॉट के लिए वन टू थ्रे फोर वन टू थ्रे और फोर माइनस वन माइनस टू माइनस थ्रे माइनस वन माइनस टू वन पे क्या आ रहा वन पे वन आ रहा यह देखिए वन पे टू यह वाला पॉइंट होगा वन पे फोर यह वाला पॉइंट होगा टू पे वन यह वाला पॉइंट होगा टू पे टू यह वाला पॉइंट होगा टू पे फोर यह वाला पॉइंट होगा को थिपे वन ये वाला पॉइंट होगा कोटि ये वाला पॉइंट ठीप टूब ये वाला पॉइंट होगा रोगे मुदन अध superfici को जोपाइन गरत्व इस तरह मिल जाया है एक है कि ये हमारा सपीठ उपाइंट था ऑभ थार्ड आथ थर्ड पार्ट में आपको क्या निकालना एक रोस ए निकालना है जबकि ए वन टू फोर है और ए ही वन टू फोर है तिम्पलिक निकाल लीजिए एक रोस ए 1-1 1-1 1-2 1-4 2-2 sorry 2-1 2-2 2-4 4-1 4-2 4-4 अब इसको बस plot कर दीजे 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1 पे 1 1 पे 2 1 पे 4 2 पे 1 2 पे 2 and 2 पे 4 4 पर 1 4 पर 2 and 4 पर 4 जोईन किजिए देखे हर बार ग्राफ जो बन रहा है वो कुछ similarity है उस ग्राफ में आप दे सकते हैं कि कुछ ना कुछ similarity ये दोनों ग्राफ तो एकदम सेम है लेकिन जो मैंने फर्स्ट पार्ट में ग्राफ बनाया था ये भी कुछ ऐसा ही है मैं दिखाता हूँ देखे ये कुछ ऐसा ही है बस इसका थोड़ा सा सेप उप चेंज है बाकी ग्राफ एक ही जैसा बन रहा चलिए हम लास्ट पार्ट कर लेते हैं हम लास्ट पार्ट कर लेते हैं वह है बी क्रॉस बी बी क्या है वन टू थ्री बी क्रॉस बी निकाल ले तो क्या आएगा वन वन टू वन थ्री टू वन टू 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 थ्री थ्री वन थ्री टू थ्री थ्री यह आगा एक B cross B में अब simply graph बनातीजे graph थोड़ा गंदा था मन रहा है 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 minus 1, minus 2 minus 1, minus 2 1 पे 1 ये वाला point होगा 1 पे 2 ये वाला point होगा 1 पे 3 ये वाला point होगा 2 पे 1 ये वाला point होगा 2 पे 2 ये वाला point होगा 2 पे 3 ये वाला point होगा 3 पे 1 ये वाला point होगा 3 पे 2 ये वाला 3 पे 3 ये वाला देखिए उस ऐसा ही बन रहा है वोदा चहार पार्ड बन रहे है झाल